नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे लेटेस्ट अपडेट है ट्वेंटी फोर्थ जून का, Atomy का, आज का, ठीक है। तो जो लेटेस्ट अपडेट है वो उसकी जो Atomy की जानकारी वो हम आपसे शेयर कर रहे हैं Atomy की तरफ से। तो इस जो लेटेस्ट अपडेट है अभी माइग्रेशन प्रोसेस चल रहा है, ओके, डाटा माइग्रेशन का काम चल रहा है अभी साउथ कोरिया की वेबसाइट से इंडिया की वेबसाइट के ऊपर। तो जो भी माइग्रेशन का काम चल रहा है साथ के साथ में KYC चल रही है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि Atomy के अंदर इंडिया में अप्रोक्सीमेट पंद्रह लाख के आसपास रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं। तो जो आईडी पहले लगी थी वो एज ए कंज्यूमर मेंबर लगी थी, अभी उनका KYC चल रहा है। तो KYC दो तरीके से चल रहा है यहाँ पे, एक तो जो आईडी फोर्टीन नवंबर 2019 से पहले की है वो, और जो आईडी 14 नवंबर 2019 के बाद की है वो, तो दो तरीके से KYC चल रहा है। तो इंग्लिश और हिंदी में यहाँ पे वीडियो दिए गए हैं इसमें, तो उस Link पे आप क्लिक कीजिए और उसके तरीके से जो प्रोसेस है उसको फॉलो कीजिए, ठीक है। दूसरी चीज़ Atomy ऑफिशियल ने ये बताई है कि आप जो भी माइग्रेशन कर रहे हैं, जो भी KYC कर रहे हैं, तो आप अपने मोबाइल से KYC करना स्टार्ट करेंगे तो उसमें कुछ चीज़ें ओपन नहीं होती मोबाइल में, ठीक है, और कुछ चीज़ें आप अपलोड नहीं कर पाओगे अच्छे तरीके से। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी KYC का काम कर रहे हो आप Laptop या Computer या डेस्कटॉप यूज़ कीजिए, जैसा कि इसमें बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है नंबर वन पॉइंट में। माइग्रेशन प्रक्रिया को पूरा करते समय मोबाइल के बजाय कृपया Laptop Computer का उपयोग करें, क्योंकि मोबाइल के माध्यम से इसे पूरा करते समय कुछ चुनौतियां आ सकती है। सेकंड, गूगल क्रोम ब्राउज़र का उपयोग करें आप। तीसरा, मोबाइल नंबर अगर आधार कार्ड के साथ नहीं जुड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक है। आपका एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए, एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से कनेक्ट है तो सिर्फ आपको आधार कार्ड नंबर ही डालना है। वो तब डालना है जब आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से कनेक्ट है, तो आपके मोबाइल के अंदर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी सिक्स डिजिट का आपको वहाँ पे डाल करके आपका आधार कार्ड वेरीफाई हो जाता है तुरंत। अगर आपका आधार कार्ड मोबाइल से Link नहीं है या आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो उसके बजाय कंपनी ने ये बोला है कि एड्रेस प्रूफ वेरिफिकेशन के लिए आप वोटर आईडी, जो पहचान पत्र जिसको वोटिंग कार्ड बोलते हो आप, वो यूज़ कर सकते हैं, या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट यूज़ कर सकते हैं। और वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस और पासपोर्ट, इनका फ़ोटो अपलोड करना है। वोटर आईडी का front and back, driving licence का फ्रंट का फ़ोटो है वो अपलोड करना है, और दूसरे कॉलम में भी फ्रंट का करना है, बैक में कुछ होता नहीं ड्राइविंग लाइसेंस में, ठीक है ना। और पासपोर्ट में फ्रंट एंड बैक आपको अपलोड करना है। और अपलोड करने से पहले आप अगर वोटर आईडी चूज़ कर रहे हैं, सेलेक्ट कर रहे हैं, तो वोटर आईडी का नंबर डालना है। जैसे लाइसेंस सेलेक्ट कर रहे हैं तो लाइसेंस का नंबर डालना है, अगर पासपोर्ट सेलेक्ट किया है वेरिफिकेशन के लिए तो पासपोर्ट का नंबर डालना है। उसके बाद आपको अपलोड करना है उनका फ्रंट एंड बैक, ओके। तो ये सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। तो जितने भी मेंबर्स हैं, अगर अभी आप जो वेरीफाई कर रहे हैं आपकी आईडी KYC कंप्लीट कर रहे हैं, क्योंकि KYC कंप्लीट करने के पश्चात आपकी आईडी Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर में कन्वर्ट हो जाएगी और तभी आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पाओगे जब Atomy ऑफिशियली लॉन्च होगी इंडिया के अंदर, ठीक है। और बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है, अपडेट आपको मिल जाएगी टाइम टू टाइम, वेट कीजिए थोड़ा। तो ये सारी चीज़ें Atomy ने अपने ऑफिशियल जो फेसबुक ग्रुप उसके माध्यम से बताई गई, तो आप इसको फॉलो कीजिए, ठीक है। और KYC करने से पहले सबसे पहले आप वीडियो देखिए किस तरीके से आपको KYC करना है। Atomy के जो ऑफिशियल चैनल है उस पर भी और हमारे चैनल है उस पर भी हमने वीडियो डाल रखे हैं, ठीक है। और आप Laptop या Computer का यूज़ कीजिए और आधार कार्ड से अगर मोबाइल नंबर कनेक्ट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वोटर आईडी, लाइसेंस या पासपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं वेरिफिकेशन के लिए। उनका नंबर डालिए और फ़ोटो अपलोड करनी है बैक एंड फ्रंट की, ओके। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा दोस्तों। इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको Atomy से रिलेटेड लेटेस्ट जानकारी टाइम टू टाइम मिलते रहिए। और Team Warrior के साथ जुड़ने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you very much दोस्तों।